दोस्तों दिल्ली कैपिटल से जीत के बाद CSK की टिम पर टूटा दुखों का पाल अभी अभी जैसे ही इस खिलारी का हाट अटेक से नजन हुआ उसके बाद दोस्तों पूरे क्रिकेट जगत के प्लियार फूट फूट करूने लगे आकिरकर गाई साब भी जानना चाहते हैं क्या है पूरी खबर तो इस बीडियो को लाइक की जिए साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करें बेला कंद भाइए और लोटिफिकेस्टन पर क्लिक करना बिलकोल ना भूलें दोस्ता आइपल 2023 के 66 में मुकाबले मैं चैनली सोपर किंग की टीम ने पहले बल्ले बाजी करत हुए 223 रन इसको लोल पर लगाए जिसमें सफस्यादा डैविड कॉन्वे ने 87 रन की तूफानी पारी खेली तो में रितुराज गायक वारने और ने 80 रन का योगदान दिया मगर दोस्तों इस लक्ष का पीछा करने के लिए जब दिल्ली कैपिटल्स की टीम जब मैदान दिया और कोई भी बल्लेवाज जदा कमाल नहीं कर पाया मगर दोस्तों चैनेई सूपर किंग की ओर से गेंदवाजी कराते हुए सबस्यादा दीपक चाहर ने तीन विकिर चटका है और इस मोकाबले को चैनेई सूपर किंग की टीम ने 77 रन के वड़े अंतर से जीता मगर दोस्तों आपको बता दें जैसे ही चैनेई सूपर किंग की टीम ने ये मोकाबला जीता उसके बाद दोस्तों चैनेई सूपर किंग की टीम पर टूटा दुकों का पार दरसाले आपको बता दें कि रितुराज गायकवार के पिता कापी दिनों से यानि ऑस्पीटल में भरत सी ते मगर दोस्तों बीते काल है रितुराज गायकवाड के पिता का निदन हो गया उसके बाद दोस्तों पूरे किर्केट जगत के से लिएर फू disp कर रोने लगे वैसे का इससाद नीचे काूपर वक्स में रितुराज गायकवार के पिता के आत्माओं की सांती के लिए ओम सांती ओम रिखना बिलकुल ना भूलें